नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल प्रेजेंट टीवी के एक और नए वीडियो पर। दोस्तों, एक बहुत ही बड़ी खबर निकल के आ रही है। ये खबर Pension से जुड़ी हुई है और बजट से जुड़ी हुई है। ये खबर है अनाथ बच्चों की पढ़ाई, जरूरतमंदों की Pension के लिए तीन हजार तिरसठ करोड़ रुपए का बजट। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना। दोस्तों, खबर को विस्तार से जानने से पहले आप सभी लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं खबर को विस्तार से। अनाथ बच्चों की पढ़ाई व ज़रूरतमंदों की Pension पर तीन हजार तिरसठ करोड़, पिछड़े वर्ग के बच्चों की कोचिंग पर 160 करोड़ रुपए और महिला एवं बाल विकास पर अड़तालीस सौ तिरपन करोड़ खर्च करने का प्रस्ताव सदन में रखा गया। दिल्ली सरकार ने बजट में सामाजिक व आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए ढेरों कल्याणकारी योजनाओं को जारी रखने का प्रस्ताव किया है। अनाथ बच्चों की पढ़ाई व जरूरतमंदों की Pension पर तीन हजार तिरसठ करोड़, पिछड़े वर्ग के बच्चों की कोचिंग पर 160 करोड़ रुपए और महिला एवं बाल विकास पर अड़तालीस सौ तिरपन करोड़ खर्च करने का प्रस्ताव सदन में रखा गया। बजट में वित्त मंत्री मनीष सिसोदिया ने बताया कि कोविड 19 के कारण जिन व्यक्तियों की मृत्यु हो गई है, ऐसे सत्ताईस हजार तीन सौ बाईस परिवारों को दिल्ली सरकार ने पचास पचास हजार रुपए की सहायता उपलब्ध कराई है। ऐसे परिवार जिन्होंने अपना कमाऊ सदस्य खो दिया है, दिल्ली सरकार उनके आश्रितों को ढाई हजार रुपए प्रति माह Pension दे रही है। कोविड के कारण अनाथ हुए बच्चों की पढ़ाई और इलाज का खर्च दिल्ली सरकार उठा रही है और ऐसे बच्चों को ढाई हजार रुपये प्रति माह आर्थिक सहायता दे रही है। वरिष्ठ नागरिकों, महिलाओं, दिव्यांगों और सुविधा वंचित जैसे करीब साढ़े आठ लाख लोगों को प्रति माह दो से ढाई हजार रुपये Pension दी जा रही है। इन परियोजनाओं पर वर्ष 2022-23 के बजट में तीन हजार तिरसठ करोड़ रुपए का प्रस्ताव रखा है। ये जो तीन हजार तिरसठ करोड़ रुपए का बजट है, इसका ज़्यादातर रुपया अनाथ बच्चों की पढ़ाई और ज़रूरतमंदों की Pension के लिए खर्च किया जाएगा। तो दोस्तों, ये थी आज की न्यूज। यदि आप लोगों को ये न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें।